दोस्तों, आप लोगों में से ही बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि आप BSNL 4G launch को लेकर इतना ज़्यादा एक्साइटेड क्यों हो और उसके साथ साथ सरकार भी इतना ज़्यादा लाखों करोड़ रुपीस BSNL 4G launch के लिए क्यों खर्चा कर रहा है। और उसके साथ साथ दो तीन दिन से एक सवाल बहुत सारे लोग किया है मुझे कि vi 5G auction पे भाग लेने के बाद भी अपना 5G launch क्यों नहीं कर रहा है, कब तक vi 5G launch करेगा उसके बारे में बताइए। तो देखिए दोस्तों, ज़्यादातर मैं BSNL के ऊपर ही videos बनाता हूँ, आप लोग BSNL का videos देखना पसंद करते हैं इसलिए। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को दो सवालों का आंसर जो है देने वाला हूँ। एक कि vi 5G auction पे भाग लेने के बाद कब तक अपना 5G launch करेगा, और दूसरी तरफ bsnl 4G launch को लेकर सरकार से लेके मेरे जैसे बहुत सारे लोग जो BSNL को पसंद करते हैं वो लोग इतना ज़्यादा एक्साइटेड क्यों है, इसमें क्या भलाई होने वाला है। सो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं vi की। देखिए दोस्तों, vi का जब 5G auction पे भाग लिया था vi ने, या vi के साथ साथ जो भी टेलीकॉम कंपनीज ने भाग लिया था, तब सरकार की तरफ से एक शर्त रखा गया था कि आप vi हो या जियो हो या एयरटेल हो, जो भी आप हो, अदानी भी भाग लिया था, तो जो भी हो, अगर आप 5G auction पे भाग ले रहे हो तो आपको एक 5G का लाइसेंस दिया जाएगा। यहाँ पे आप लाखों करोड़ रुपीस खर्चा करके जो भी आपका स्पेक्ट्रम वगैरह है सब कुछ आप इक्विपमेंट्स वगैरह है सब कुछ आप ले सकते हो। लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि अगर आपने 52 वीक्स के अंदर 3 मेट्रोपॉलिटन सिटीज के अंदर अपना 5G launch नहीं किया, और उसके साथ साथ इंडिया में जो 22 सर्कल है उसके उसी हर एक सर्कल के अंदर किसी एक जगह के अंदर, किसी एक एरिया, किसी एक छोटे से गांव, किसी एक छोटे से टाउन के अंदर, सिटी के अंदर अगर आपने 5G launch नहीं किया, वो भी 52 वीक्स के अंदर, तो आपका जो 5G का लाइसेंस है वो कैंसिल कर दिया जाएगा और उसके साथ साथ आपको फिनेंशियल पेनल्टी भी देना पड़ेगा। ठीक है, तो इसके चलते हुए अभी 5G auction जो है नौ महीने से नौ दस महीने हो गया है। ठीक है, अभी vi के पास बहुत ही कम वक्त बचा है और vi ने यहाँ पे 5G auction पे 18,000 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा खर्चा किया था। तो मुझे जो लग रहा है कि आने वाले 2 से 3 महीने के अंदर vi का 5G आपको कुछ कुछ जगह के दिखने को मिल जाएगा। तो ये vi users के लिए बहुत बढ़िया बात है। दूसरे जो हम चीज़ बात करेंगे वो है BSNL 4G को लेकर मैं इतना ज़्यादा एक्साइटेड क्यों हूँ और सरकार भी यहाँ पे लाखों करोड़ रुपीस खर्चा क्यों कर रहा है। क्योंकि आपको पता है कि 2019 में यहाँ पे BSNL को 70,000 करोड़ रुपीस का एज ए रिवाइवल पैकेज दिया गया था। 22 में, 2022 में 1,64,000 करोड़ रुपीस यहाँ पे दिया गया था एज ए रिवाइवल पैकेज। अभी 89,000 करोड़ रुपीस BSNL को दिया गया। तो इतना ज़्यादा जो पैसा दिया जा रहा है वो किस लिए दिया जा रहा है? देखिए दोस्तों, इसके पीछे दो रीज़न है। सबसे पहले एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि हमारे इंडिया का अंदर ऐसे बॉर्डर एरिया के अंदर कुछ ऐसे विलेजेस हैं जिसको काउंटिंग करेंगे तो 25,000 से भी ज़्यादा विलेजेस आ जाता है, जो कि सेंसिटिव विलेज है और बॉर्डर एरिया के अंदर मतलब आसपास होने के नाते यहाँ पर जो टेलीकॉम कंपनीज का काम होता है ये एकदम से नहीं होता है। कोई भी प्राइवेट कंपनीज यहाँ पे काम करता ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही सेंसिटिव चीज़ होता है और यहाँ पर मतलब टावर्स वगैरह इंस्टॉल करके उतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं आता है, इसीलिए BSNL यहाँ पर 4G लगाएगा, ठीक है। तो बॉर्डर एरिया के विलेजेस है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या होता है कि जो एंटी इंडिया एलिमेंट्स होता है ये इसका बढ़ोतरी दिखाया जाता है इस इस जगह के अंदर, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर 4G लगाया जाएगा। अभी आप पूछ रहे हैं कि अगर 5G आ गया है, ठीक है, जियो या एयरटेल जो भी है यहाँ पे काम कर देगा, तो देखिए दोस्तों जियो एयरटेल vi जो भी है यहाँ पर काम नहीं करेगा क्योंकि प्रॉफिट नहीं है। और दूसरी बात कि ये बहुत ही सेंसिटिव जगह है, तो यहाँ पर 5G का उतना ज़्यादा फायदा भी नहीं है। तो अगर BSNL अपना 4G launch कर देगा तो यहाँ पे फायदा है, दो फायदा है यहाँ पे। एक फायदा ये है कि 5G का जहाँ पर ज़रूरत नहीं है, जहाँ पर इतना ज़्यादा चीज़ का ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर इतना छोटा सा चीज़ कहीं पर अगर छोटा सा चीज़ फिट हो जाता है, इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं है तो ज़्यादा वहाँ पर डालेंगे नहीं ना। तो यहाँ पर 4G इसीलिए लॉन्च होगा। और उसके साथ साथ ये बॉर्डर एरिया है, यहाँ पर सिक्योरिटी को सबसे ज़्यादा ध्यान में रखा जाएगा, इसीलिए यहाँ पर 4G launch किया जाएगा। अभी आप बोलेंगे कि 5G launch क्यों नहीं किया जाएगा, 5G में तो सिक्योरिटी, देखिए दोस्तों 5G जो है ये किसी ना किसी बाहर के कंपनीज के मदद से भी हुआ है, लेकिन ये 4G जो है ये कोर नेटवर्क जो है एकदम इंडिजिनियस वे से रेडी हो रहा है, मतलब यहाँ पे सिक्योरिटी का सबसे ज़्यादा ध्यान रखा जाएगा, है ना। तो इसीलिए BSNL 4G के ऊपर इतना ज़्यादा खर्चा कर रहा है। ये जो बॉर्डर एरिया का सेंसिटिव विलेजेस है, यहाँ पर मतलब जो भी एजुकेशन में जो इंटरनेट का खर्चा होता है, यहाँ पर जो डिजिटल ट्रांजैक्शन वगैरह होता है, ई कॉमर्स पे जो खर्चा होता है, ये सब कुछ नहीं होता है। तो यहाँ पर अगर 4G आने के बाद ये सब कुछ हो जाता है तो यहाँ पर इकोनॉमी ग्रो होने में, मतलब इंडिया का जो इकोनॉमी है ये ग्रो होने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और उसके साथ साथ बॉर्डर एरिया है तो यहाँ पर सिक्योरिटी का भी ध्यान रखा जाएगा, क्योंकि 4G का जो कोर नेटवर्क है ये बहुत दिन पुराना भी है, यहाँ पर कोर नेटवर्क जो है ये इंडिजिनियस वे से रेडी हो रहा है, तो सब कुछ मिला जुला कर यहाँ पर 4G का ही ज़रूरत है, इसलिए 4G ही यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा। तो इसीलिए सरकार भी यहाँ पे लाखों करोड़ रुपीस खर्चा कर रहा है BSNL के ऊपर। अभी देखने वाली बात यह है कि BSNL कितना एफर्ट दे के अपने आप में थोड़ा ग्रो करते हैं और कितना जल्दी अपना 4G launch कर पाते हैं। लेकिन हाँ, बहुत ही धीमे धीमे हो रहा है, एकदम कछुए के दौर में बहुत ही धीमे धीमे हो रहा है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है। कुछ कुछ जगह के अंदर 4G स्पीड जो है मिल रहा है, लोग कमेंट करके बताते हैं। तो आपके एरिया पे अभी BSNL 4G का स्पीड कैसा है नीचे कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो को पसंद आने पर लाइक जरूर कीजिए। अगर अभी तक मेरे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस करके मेरे साथ जुड़े रहिए। आज के लिए इतना ही, good bye and take care.